Hey friends, what is C F S यानी कि container freight station. चलिए बात करते हैं container freight station क्या होता है। Myself Amit Mulani from Amit Mulani and team, international trade advisor, exporter and importer. C F S का मतलब होता है container freight station. नाम के मुताबिक इसका काम है जब आपका गुड्स export या import के लिए पोर्ट के ऊपर आता है तो ये सबसे पहले C F S area में ट्रांसफर होता है। सादी भाषा में अगर हम बताएं तो C F S का मतलब होता है एक स्टोरेज एरिया जहां पे आपका गुड्स कंसोलिडेट या तो डीकंसोलिडेट किया जाता है। चलिए इसको हम एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लीजिए कि अगर मेरा गुड्स एल सी एल यानी कि लेस देन container लोड है, अगर मेरे पास less than container load goods है यानी कि अगर फुल container जितना माल नहीं है तो मैं इस गुड्स को ट्रांसफर करूंगा अपने पोर्ट पे और ये पोर्ट के थ्रू C F S में एंटर होगा। C F S area में उनके जो इंजीनियर्स हैं वो गुड्स की टोटल क्वांटिटी को नापते हैं एंड उसके बाद उसको container के अंदर लोड करते हैं। तो my friend, ये जो आपका एल सी एल container में लोड होता है इसे हम बोलते हैं कंसोलिडेशन ऑफ the goods. बहुत सारी अलग अलग पार्टी का इस तरह से गुड्स इकट्ठा करके C F S के थ्रू container में लोड करते हैं। सेम वे पे अगर मान लो कि आप ऐसा कोई L C L consignment import करते हैं तो वो इंडिया में पोर्ट के थ्रू रिसीव करने के बाद container से डीकंसोलिडेट किया जाता है और आपका जितना गुड्स है वो आपको मिलेगा और बाकी पार्टियों का जो गुड्स है वो उनको दिया जाएगा। दोस्तों, C F S area के अंडर आपका जितना भी प्रोसेस होता है वो कस्टम की निगरानी में होता है। इसका मतलब कोई भी गुड्स अगर आपका रिसीव होता है या तो फॉरवर्ड होता है तो उसमें कोई भी तरह के चैलेंजेस होने की शक्यताएं नहीं है। दोस्तों, इसके साथ साथ कस्टम फॉर्मेलिटीज का काम भी C F S में किया जाता है। C F S ये ओनली सी पोर्ट पे ही होता है ऐसा जरूरी नहीं है। C F S अवेलेबल हो सकता है सी पोर्ट, एयरपोर्ट और ड्राई पोर्ट पे भी। अगर हम ड्राई पोर्ट की बात करें तो I C D and landlock custom station पे भी आपका C F S होता है। दोस्तों, पूरे इंडिया के अंदर अगर हम टोटल C F S की बात करें तो ये टोटल दो सौ सैंतालीस C F S है जिनके थ्रू पूरे इंडिया से गुड्स को फॉरवर्ड किया जाता है और उसी तरह से फॉरेन कंट्री से आए हुए गुड्स को डीकंसोलिडेट किया जाता है। और ऐसे ही और इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ हम आपके सामने रिप्रेजेंट होते रहेंगे। तब तक के लिए स्टे ट्यून, thank you.